सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपको पाठ आठ टोपी वाले की सूझबूझ का वाचन भी करूँगी और समझाऊँगी भी। बहुत अच्छी कहानी है बच्चों ये, और आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। हो सकता है आप लोगों ने पढ़ भी ली हो इसे, है ना? तो देखिए, अब अपन शुरू करते हैं। एक बार एक टोपी वाला गाँव में टोपियाँ बेचने आया। टोपी वाला क्या गाँव में टोपियाँ बेचने आया। गर्मी के दिन थे, दोपहर होने वाली थी। टोपी वाले ने रास्ते में एक छायादार पेड़ देखा, वह उसके नीचे आराम करने बैठ गया। उसने भोजन किया तथा थोड़ी देर झपकी लेने की सोची। ठीक है, झपकी लेने की सोची। उसने रंग बिरंगे टोपियों से भरा थैला अपने सिर के पास रखा और सो गया। वो टोपी वाला था, उसके पास बहुत सारी टोप टोप है ना, टोपियाँ थी, तो एक झोले में थी। उसने सोचा मैं अपने तकिए के पास रख लेता हूँ, अपने सिर के पास, और सो जाता हूँ। थोड़ी देर सोने के बाद मैं वापस चला जाऊँगा अपनी टोपियाँ बेचने। जब टोपी वाला गहरी नींद में सो रहा था तो बंदरों का एक झुंड आया। उन्होंने टोपी वाले के सिर के पास थैला देखा। क्या देखा? एक थैला देखा जिसमें वो रंग बिरंगी टोपियाँ रखी हुई थी ना, वो रंग बिरंगियाँ टोपियों वाला थैला देखा उन्होंने, है ना। तो उत्सुकता वश उसे खोल लिया। क्या किया? उत्सुकता होती है ना कि इसमें क्या है क्या है, तो उन्होंने उसे खोल लिया। उसमें बहुत सारी रंग बिरंगी टोपियाँ थीं। क्या थीं बेटा? टोपियाँ थीं। उन्होंने देखा कि आदमी टोपियों को सिर पर पहनते हैं। अपने नकलची स्वभाव के कारण उन सबने भी टोपियाँ अपने सिर पर पहन ली। किसी ने नीली पहनी तो किसी ने गुलाबी, किसी को सफ़ेद टोपी अच्छी लगी तो किसी को संतरी। पर सफ़ेद कढ़ाई वाली टोपी, रंग बिरंगी टोपियाँ पहनकर वे सब उस पेड़ पर चढ़ गए जिसके नीचे टोपी वाला सो रहा था। क्या हुआ? उन्होंने देखा कि झोले में कुछ है। देखा तो टोपियाँ थी, और फिर उन्होंने देखा कि टोपी वाले ने भी टोपी पहन रखी है। उन्होंने कहा जरूर सिर पर पहनते होंगे तभी तो इसने पहन रखी है। उसने क्या किया, टोपियाँ उठाई, उन्होंने टोपियाँ उठाई और अपने सिर पर पहन ली। रंग बिरंगी टोपियाँ थी, कोई टोपियाँ थी, कोई लाल थी, कोई सफ़ेद थी, है ना। और टोपी वाला बढ़िया सो रहा था और ये टोपियाँ पहनकर उस पेड़ पर चढ़ गए जहाँ पर टोपी वाला सो रहा था।